नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में pet exam के बारे में बात करेंगे कि pet exam ke baad kaun kaun si bhartiyan aap dekh sakte hai. देखिए दोस्तों, बहुत से लोगों के मन में यह प्रश्न है, pet exam किसके लिए ज़रूरी होता है और किसके लिए ज़रूरी नहीं है। pet exam से संबंधित दोस्तों एक वीडियो मैंने पहले भी बनाया था, जिसमें बहुत से लोगों ने कमेंट करके पूछा था कि सर क्या आईएएस और पीसीएस एग्जाम के लिए pet की ज़रूरत है। कुछ लोगों ने पूछा था बैंक और रेलवे के लिए pet exam की ज़रूरत है, एसएससी के लिए pet exam की ज़रूरत है या नहीं है, बीएड एग्जाम के लिए pet की ज़रूरत है या फिर नहीं है, पुलिस और एसआई या दरोगा के लिए pet exam की ज़रूरत है या नहीं है। सभी से संबंधित यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है। एसएससी सीजीएल के बारे में भी प्रश्न पूछा गया, पीजीटी यूजीसी के बारे में प्रश्न पूछा गया, टीचर से संबंधित प्रश्न पूछा गया, क्या टीचर के लिए pet exam देना जरूरी है, आरओ एआरओ के लिए पूछा गया, अग्निवीर भर्ती के लिए पूछा गया, क्या अग्निवीर के लिए भी pet की ज़रूरत है, और एसएससी जीडी के बारे में पूछा गया, क्या एसएससी जीडी के लिए pet exam देना जरूरी है। तो आज के इस वीडियो में इन सभी के बारे में बात करेंगे कि किस एग्जाम के लिए pet exam देना जरूरी होता है, pet exam पास करना जरूरी होता है और किस एग्जाम के लिए pet की आवश्यकता नहीं होती है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। आज के इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे कि pet exam ke baad आप कौन-कौन सी भर्ती देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों देखते हैं pet exam क्या है। देखिए दोस्तों, यह यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा आयोजित होने वाली एक प्रारंभिक पात्रता परीक्षा है, जिसे पास करने के बाद यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा आयोजित होने वाली ग्रुप सी की परीक्षाओं के मेंस परीक्षा में आप बैठ सकते हैं। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित होने वाली ग्रुप सी की परीक्षा, जिसे समूह ग भी कहते हैं, समूह ग की परीक्षाओं के मेंस परीक्षा में आप बैठ सकते हैं pet exam पास करने के बाद। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं pet exam की योग्यता के बारे में, कौन-कौन लोग pet का एग्जाम दे सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, pet exam के लिए 10वीं पास सभी लोग आवेदन कर सकते हैं और उम्र सीमा की बात करें तो 18 से 40 वर्ष उम्र होनी चाहिए। और यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखिएगा, साल में एक बार इसकी परीक्षा होती है। परीक्षा के पैटर्न की बात करें तो 100 प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं, 2 घंटे का समय दिया जाता है, ऑफलाइन मोड पर एग्जाम होता है और 1/4 का निगेटिव मार्किंग भी होता है। और इसमें वैधता की बात करें तो 1 वर्ष की इसकी वैधता होती है। तो ये पूरा इसका पैटर्न है।
आगे बात कर लेते हैं अब कौन कौन सी परीक्षा में आप बैठ सकते हैं जो समूह ग के अंतर्गत आती है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं pet exam ke baad kaun kaun si bharti aap dekh sakte hain. तो यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिए, UP triple S C group C की सभी भर्तियों को आप देख सकते हैं। सभी भर्तियों की बात करें समूह ग की, जो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा करवाया जाता है, तो यहाँ पर आपके सामने है ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी। आप ग्राम पंचायत अधिकारी की वैकेंसी देख सकते हैं, ग्राम विकास अधिकारी की वैकेंसी देख सकते हैं, राजस्व लेखपाल की वैकेंसी देख सकते हैं और चकबंदी लेखपाल की वैकेंसी देख सकते हैं। pet एग्जाम पास करने के बाद ही आप इन सभी भर्तियों को देख सकते हैं। इसलिए दोस्तों इन सभी भर्तियों के लिए पेट एग्जाम देना जरूरी होता है। लोअर सबऑर्डिनेट गन्ना पर्यवेक्षक के लिए पेट एग्जाम पास करना जरूरी है। कनिष्ठ सहायक के लिए भी पेट एग्जाम देना जरूरी है। कृषि प्राविधिक के लिए भी पेट एग्जाम पास करना जरूरी है। महिला स्वास्थ्यकर्ता के लिए भी, फॉरेस्ट गार्ड और कंडक्टर ड्राइवर के लिए भी पेट एग्जाम देना जरूरी है। इसके साथ में revenue inspector, junior assistant, stenographer के लिए भी पेट एग्जाम पास करना जरूरी है। सहायक सांख्यिकी अधिकारी, फार्मासिस्ट के लिए भी पेट एग्जाम देना जरूरी है। Junior engineer, tubewell operator, computer operator के लिए भी पेट एग्जाम पास करना जरूरी है। बोरिंग टेक्नीशियन के लिए भी पेट एग्जाम देना जरूरी होता है। तो ये सभी भर्तियां यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से करवाई जाती हैं और ये सभी भर्तियां ग्रुप सी के अंतर्गत आती हैं, इसलिए इन सभी भर्तियों के लिए पेट एग्जाम देना जरूरी होता है, पेट एग्जाम पास करना जरूरी होता है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं कौन-कौन सी परीक्षाएं ऐसी हैं जिसके लिए पेट की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिए, इन भर्तियों के लिए पेट की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले है आईएएस। आईएएस के लिए पेट की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। पीसीएस के लिए भी नहीं है। बैंक और रेलवे के लिए भी पेट की ज़रूरत नहीं है। एसएससी के लिए भी पेट की ज़रूरत नहीं है। बीएड के लिए, पुलिस के लिए, दरोगा के लिए पेट की ज़रूरत नहीं है। सीजीएल के लिए भी पेट की ज़रूरत नहीं है। टीजीटी पीजीटी के लिए पेट की ज़रूरत नहीं है। यूजीसी के लिए, टीचर के लिए पेट की ज़रूरत नहीं है। अग्निवीर के लिए पेट की ज़रूरत नहीं है। एसएससी जीडी के लिए, एसएससी सीएचएसएल के लिए, बैंक क्लर्क के लिए, इन सभी परीक्षाओं के लिए पेट की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। इसके अलावा भी और भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, उनके लिए भी पेट की ज़रूरत नहीं है। पेट की ज़रूरत केवल यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से ग्रुप सी की जो भर्तियां आती हैं उसी के लिए है। ग्रुप सी मतलब समूह ग के अंतर्गत जो भर्तियां आती हैं, जो यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से करवाई जाती हैं, केवल उसी के लिए पेट की ज़रूरत है और किसी भी परीक्षा के लिए पेट की ज़रूरत नहीं है।
ठीक है, तो इन सभी भर्तियों के लिए कमेंट करके प्रश्न पूछा गया था, क्या इन भर्तियों के लिए pet exam की आवश्यकता है या नहीं है। तो इसके लिए pet की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। आप लोग समझ गए होंगे pet की आवश्यकता किसके लिए है, यहाँ पर आपको बता दिया गया। अब इस वीडियो को दोस्तों यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा है यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए और कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।